नमस्कार दोस्तों तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे वर्ल रस्लिंग चैंपियंशिप के चार ओक्टोबर के डिजल्स की साथ ही साथ आज यानि की पांच ऑक्टबर के शेडियूल की जो की हम बताएंगे की आज की दिन आप सभी को किसके समय भारती रस्लिंग एक्शन में नज़र आने वाले हैं तो भारत के लिए कल का दिन थोड़ा अच्छा साबित हुआ अगर पिछले दिनों के परफॉर्मेंस से हम कमपैरिजन करते हैं काफी रस्लिंग ने काफी अच्छा परफॉर्म किया है और काफी सारे भारती रस्लिंग अपने क्वालिफिकेशन राउंड को जीतने में कामयाब हुए हैं अब हम बात करेंगे सबी मैचेज के रिजल्स के बारे में और बताएंगे कि कौन कौन से रस्लिंग तक जा पहुचे थे तो सबसे पहले बात करते हैं संगीता फोगाट के मुकाबले का उनका क्वालिफिकेशन राउंड में जर्मनी की रस्लिंग से सामना था जिया लेकिन संगीता ने कौलिफिकेशन राउंड काफी आसानी से अपने नाम कर लिया और वो प्री क्वाटर फाइनल्स में जा पहुची लेकिन प्री क्वाटर फाइनल्स के अंदर संगीता अपने फॉर्म को कंटिन्यू नहीं कर पाई और उन्हें हार का सामना करना पड़ा प्री कोडर फाइनल में उनका मुकाबला ब्राजील की रसलर से था जहाँ पर संगीता को इस मुकाबले में 4-6 से हार का सामना करना पड़ा वहीं संगीता के अलावा गर एक और महिला रसलर की बात करते हैं तो वो रही पिंकी उन्होंने काफी जबर्दस परदशन किया है कल के दिन उन्होंने अपने बात करते हैं कौलिफिकेशन राउंड प्री कोडर फाइनल कोडर फाइनल जीत कर सेमी फाइनल तक जाने में वो कामियाब रही थी लेकिन सेमी फाइनल में उनका मुकाबला जर्मनी की खिलाडी सिदा जहां पर उन्हें हार का सामना करना पड़ा लेकिन आज के दिन पिंक की आप सभी को अपना ब्राउंच मिडल मैच खेलती भी नज़र आएंगी उसके अलावा भारत की और से कल शुशील भी आक्शन में नज़र आए लेकिन वो अपने मुकाबले को दो पांस से हाई गयर और यहीं से ही बाहर हो गए वहीं शुशील के अलावा सत्यवर्थ कादियान भी कलेक्शन में नजर आए लेकिन उन्हें भी कोरिया के रसलर ने हरा दिया और वो भी हैंई से ही बाहर हो गए वहीं अब बात करते हैं कल की दिन के आखरी मुकाबले की जो की था रोहित का रेपचेज राउंड में जीतने में कामियाब हुए जिसके लिए वो ब्राँज मेडल मैच के लिए क्वालिफाई कर गए आज उनका ब्राँज मेडल मैच था और उन्हें मंगोलिया के रसलर से हार का सामना करना पड़ा जिसकी वज़े से रोहित ब्राँज मेडल जीतने से चूग गए और भारत को अभी तक एक भी मेडल इस चैंपियंशिप में नहीं मिला है तो ये तो ती सारे रिजल्स की बात लेकिन हम उमीद करते हैं कि आज का दिन भारती रसलर्स के लिए अच्छा साबित हो तो चलिए अब बात करते हैं हम आज यानी के पांच आक्टोबर के शेडियूल की जो की इंडियन स्टैंडर्ड टाइम में रहने वाला है तो आज के मुकाबले भी दो पैर दो बज़े से ही शुरू हो जाएंगे जो की रहने वाले हैं 50 किलो 53, 65 और 76 किलो के वुमेंस फ्री स्टैल के कौलिफिकेशन राउंड उसके लावा दो बज़े से ही 70 केजी और 97 केजी के मेंस फ्री स्टैल के रैपचेज राउंड होंगे वहीं दो बज़े से 55, 62 केजी वुमेंस फ्री स्टैल के रैपचेज राउंड भी खेले जाने हैं उसके बाद काफी बड़ा ब्रेक होने के बाद रात को दो बारा से 7-8 बज़े से मुकाबले शुरू हो जाएंगे जो की रहेंगे 50 केजी 53, 65 और 76 केजी वुमेंस फ्री सेमी फाइनल्स और फिर इसके बाद रात को साड़े 9 बज़े से 70 और 97 केजी के मेंस फ्री स्टैल के फाइनल्स मुकाबले होंगे और साड़े 9 बज़े से 55 केजी और 62 केजी वुमेंस फ्री स्टैल के फाइनल्स भी खेले जाएंगे तो ये था 5 आक्टोबर का शेडियूल आप सभी के लिए मुझे उमीद है कि ये वीडिया आप सभी को पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो इसको लाइक और शेर करना ना भूले साथ ही हमारे चानल से ऐसे ही जुड़े रहें ताकि आप सभी स्पोर्स एटेड अपडेट्स को जान पाए तो चलिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए सो थैंक यू एवरिवन